गुल्ली में नवम भाव जो भाग्यबाव कहलाता है मुआ पर अगर सुब गर बैठें एसुब गरों का प्रभाव है नवम भाव पर तो आप मानके चले गए आपके उपर देवी करपा है देवताओं की करपा है तता पित्रों का अश्रिवाद है तो इसके लिए आपको आपके जीवन में आपकी कुणली को यह भाग्यबान बना देती है तो जो भी ग्रहवां बैठें हैं उनकी पूजा अरादना करने से आपका नवम भाव मजबूत होगा और आपको जीवन में हर तरह की सपलता प्राप्त होगी यह अपनी कुणली में जरूर देख आपने यह सरल से जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो के जरूर लाइक कीजिए धन्यवाद